हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम कैसे ethanoic acid को benzene में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आपकी 9.14 क्वेश्चन है hydrocarbons का। तो सबसे पहले C H three C O O H को हम रिएक्ट कराते हैं सोडियम एन ए ओ एच के साथ एक्चुअली, जो कि हमें देता है C H three C O O N A. फिर उसके बाद हम इसको रिएक्ट कराते हैं सोडा लाइम से। सोडा लाइम होता है कैल्शियम ऑक्साइड और एन ए ओ एच का मिक्सचर। तो ये आपको पता है, इसे हम डी कार्बोक्सिलेशन भी कहते हैं। तो एक्चुअली हम इसका डी कार्बोक्सिलेशन कराएंगे in the presence of soda lime, that is N A O H plus C A O plus heat. तो इससे हमें क्या मिलेगा? इससे हमें मिलता है ईथेन। ठीक है, ईथेन को फिर हम रिएक्ट कराते हैं, इसका क्लोरिनेशन कराते हैं, उससे हमें मिलता है C H three C L. ये सब आपने प्रोसेसेस ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, क्लोरिनेशन क्या होता है ये सब हमें पता है। क्लोरिनेशन के बाद वुर्ट्ज़ रिएक्शन भी आपको पता है, सोडियम के साथ रिएक्ट कराते हैं in the presence of dry ether, इसे हम वुर्ट्ज़ रिएक्शन भी कहते हैं। इससे क्या होगा, इससे ये कन्वर्ट हो जाएगा इथेन में। फिर से हम इसका क्लोरिनेशन कराएंगे और हमें मिलेगा C two H five C L. ठीक है, इसका हमने क्लोरिनेशन कराया, हमें मिल गया C two H five C L. अब आपने बीटा एलिमिनेशन के भी बारे में पढ़ा है in the presence of alcoholic K O H, जिसमें कि बीटा कार्बन से हाइड्रोजन रिमूव होता है, अल्फा कार्बन से हेलोजन रिमूव होता है। तो ये हुआ बीटा एलिमिनेशन, जिससे हमें मिला इथीन। ठीक है, अब आपको ये पता होना चाहिए कि इथीन से हम इथाइन कैसे बनाते हैं। तो इसका सबसे पहले हम ब्रोमिनेशन कराते हैं। ब्रोमिनेशन किसकी प्रेजेंस में होता है? सी सी एल फोर की प्रेजेंस में होता है, कार्बन टेट्रा क्लोराइड की प्रेजेंस में होता है, जो हमें देता है one comma two dibromo ethane. फिर अगेन हम इसका बीटा एलिमिनेशन कराते हैं in the presence of alcoholic K O H, जो कि हमें देता है C H two C H B R. फिर हम इसका रिएक्शन कराते हैं सोडामाइट से। सोडामाइट क्या होता है? सोडामाइट होता है N A N H two. ठीक है, इसे हम सोडामाइट कहते हैं।
सोडामाइड के साथ रिएक्शन करने पर ये बनाता है ईथाइन। और ये हमें पता है कि ईथाइन को जब हम रेड हॉट एफी में डालते हैं, इसके साथ रिएक्ट कराते हैं रेड हॉट आयरन ट्यूब के साथ एट 873 केल्विन, तो हमें benzene मिलता है। So this is how you convert ethanoic acid into benzene.